Samsung F R P using unlock tool. दोस्तों बहुत से लोगों को प्रॉब्लम आ रहा था कि unlock टूल से samsung का FRP करने में, तो जो भी नए यूज़र्स हैं उनके लिए वीडियो है। ओल्ड यूज़र्स को सबको पता ही है samsung का FRP कैसे करना है, और बहुत से ओल्ड यूज़र भी एरर आने के बाद ट्राई नहीं करते फ़ोन को। तो मैं आपको बता दूं कि samsung के FRP जिसमें स्टार है, ज़ीरो स्टार है, जो टेस्ट मोड होता है, जो अगर कोड आपका वर्क करता है तो आपको unlock टूल में कम से कम चार से पाँच बार उसको ट्राई करना है, क्योंकि एक बार में कभी-कभी उसका ADB जो होता है वो इनेबल नहीं होता। तो चलिए पूरा मेथड देखते हैं किस तरीके से आप samsung के फ़ोन्स के FRP unlock कर सकते हैं unlock टूल से, जिसके अंदर स्टार है, ज़ीरो स्टार एच वर्क करता है। ठीक है, तो आपको आपका unlock टूल ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों पूरा प्रोसेस मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ। इसी तरीके से आप samsung में जितने भी टेस्ट कोड वर्क कर रहे हैं सारे फ़ोन्स को unlock कर सकते हैं। बहुत ही रेयर फ़ोन है जो एंड्रॉयड थर्टीन में भी हो जाते हैं, लेकिन कुछ कुछ फ़ोन से जो नहीं होते, लेकिन आप अगर उसे चार से पाँच बार ट्राई करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपका फ़ोन हो जाएगा। तो सबसे पहले आपके फ़ोन में फ़ोन को टेस्ट पॉइंट मतलब टेस्ट पॉइंट मतलब टेस्ट मोड में कनेक्ट कर देना है, स्टार है जीरो स्टार है डाल के, और आपको unlock टूल में samsung टैब में चले आना है। samsung टैब में आने के बाद यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे samsung टैब ओपन होगा। samsung टैब के बाद उसमें आपको फंक्शन बटन में आना है। जो लोग पहले से कर रहे हैं उनको पता ही है, जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूँ। samsung टैब ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको फंक्शन बटन में आना है। samsung के फ़ोन्स में आपको स्टार है जीरो स्टार है डालना है और फ़ोन को नॉर्मल ऑन में कनेक्ट कर देना है, और आपके ऊपर टेस्ट मोड जिससे हम फ़ोन नहीं चेक करते वो मोड आना चाहिए, जिस कोड से हम फ़ोन को चेक करते हैं। फिर उसके बाद फंक्शन में आने के बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे एक दिख जाएगा, यहाँ पे रिमूव FRP 2023, इस पर क्लिक करना है। कोड डालने का ऑप्शन दे रहा है, कोड डाल के कंटिन्यू कर देना है आपको। कंटिन्यू करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे तीन चार ऑप्शन मिल जाएंगे। मेथड वन जो ओल्ड है, मेथड टू आप करेंगे तो लगभग लगभग सत्तर परसेंट फ़ोन हो जाते हैं। अगर ये नहीं वर्क करे तो आप डायरेक्ट मेथड फोर भी ट्राई कर सकते हैं। बट फ्रेंड्स बहुत से लोग क्या करते हैं कि एक बार ट्राई करते हैं, दो बार ट्राई करते हैं, उसके बाद नहीं करते। तो ये फ़ोन हमने चार बार ट्राई किया, ये पाँचवें बार में हुआ है। तो आप लोगों को फ़ोन कनेक्ट करना है, तीन चार बार ट्राई करना है अलग अलग मेथड, उसके बाद जाके आपका जो FRP है वो unlock होगा। ADB जो होता है दोस्तों एक बार में इनेबल नहीं होता, बहुत सारे फ़ोन में आप तीन चार बार उसको ट्राई करेंगे ADB enable हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा फ़ोन रिकनेक्ट हुआ और यहाँ पे ADB जो इसका है वो इनेबल हो गया। यहाँ पे देख सकते हैं आप ADB interface आ गया यहाँ पे। अभी इसकी ड्राइवर अपलोडिंग बाकी है, यहाँ पे जैसे ही ड्राइवर अपडेट होगा और आपके फ़ोन में अलाउ ऑप्शन आएगा। जैसे आपके फ़ोन में अलाउ ऑप्शन आएगा आपको अलाउ कर देना है। अलाउ करते ही आपके जो फ़ोन का है वो FRP रिमूव हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा सा वेटिंग आएगा। यहाँ पे वेटिंग के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको USB debugging allow करने के लिए आ गया। तो आपको आपके फ़ोन में एक्सेप्ट का ऑप्शन नहीं आएगा, यहाँ पे अलाउ आएगा, आपको टिक लगा के अलाउ कर देना है। जैसे आप अलाउ करेंगे विद इन टेन सेकेंड आपका जो FRP है वो यहाँ पे रिमूव हो जाएगा। बहुत से लोग दोस्तों क्या करते थे कि FRP रिमूव करते थे, एक बार दो बार नहीं होता था, लेकिन आपको मैं बता दूं unlock टूल में लगभग लगभग जिसमें टेस्ट मोड वर्क कर रहा है सारे FRP हो ही जाते हैं। ऑनलाइन भी बहुत लोग कराते हैं, बट वो क्या करते हैं आपके फ़ोन का USB share करके unlock टूल से ही करते हैं। तो आपके पास अगर unlock टूल है तो आप उसे ट्राई करें, हंड्रेड परसेंट होगा। अगर आपके पास unlock टूल नहीं तो ऊपर आई बटन में आप वीडियो देख सकते हैं, आपको unlocktool कैसे लेना है वो भी आपको मैं बता दूंगा। तो यहाँ पे दोस्तों samkey पे आपको आके यहाँ पे samsung का ये यूएसबी ड्राइवर डालना ज़रूरी है, तब जाके आपका यहाँ पे मॉडम पोर्ट और एडीबी जो ड्राइवर लेता है वो पूरा हंड्रेड परसेंट सक्सेस होगा। वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो को लाइक करना, चैनल को Subscribe करना और किस टॉपिक पे आप लोगों को वीडियो चाहिए मुझे ज़रूर बताएं।